कोरोना का संक्रमन टेज़ी के साथ बढ़ता ही जा रहा है और इस वक्त सीधर रूप करेंगे लखनो का जोहां से मारे साथ हमारे सायोगी संकल्प दुबे जुड़ गए हैं संकल्प अब कोई बड़ा कदम उठाना होगा कोई बड़ा फैसर लेना होगा सरकार को जिब बिल्कुल जिस तरीके से विवस्था हैं जो फिलाल देखी जा रही है उसमें कहीं न कहीं अब साफ तोर पे ये साफ हो चुका है कि कोरोना का संक्रमन उत्तर प्रदेश में उसमें लगाम लगाने के लिए पास लेकिन इस वक्त डिप्टी से अंद दिने शर्मा जी माय से जोड़ गए है दिने शर्मा जी बहुत सुआगत है आपका जी उत्तर प्रदेश उत्तर अखंड पर सरगे क्या इस्तिती फिलालम देख रहे हैं प्रदेश की जहां पूर्वु मुख्य मंतरी मुख्य मंतर मानि मुखमंती जी इसके बावजूद पुरी तरीके से भी वर्चोली काम को सुपर्वाइज कर रहे हैं और उनने इस पर निर्डेज दे रखे हैं कि कोई भी काम उरुकना नहीं चाहिए और वोब दिकारियों को निर्णतर वर्चोली अपने दिसा निर्डेज पहुंचे आ रहे हैं जनतार तक ज्यादा से ज्यादा सुवधाएं पहुंचे हैं और सारे मंत्रिगर्ण अपने जिलों में जो प्रभार के छेत रहें उसमें वो विवस्था को बन जो है जो है जिसा निर्डेशिक करके रहें इसकी आदेश अभी उन्होंने जारी किये हैं और इश्वर से यह प्रातना है कि जल्दी स्वस्थ हो उन्होंने अपनी करोना के संदर में जाश की जाश रिपोर्ट उनकी प्राप्थ हुई जब उनकी कुछ अधिकारी करोना पॉजिटिव हो गए थे तो उनके संपर्ट वहने के करण उन्होंने अपनी जाश कराई थी और सजाश में वो भी करोना पॉजितिव निक्रे हैं इसमें उन्होंने अपने आपको आइसलेट कर रखा है और सभी को दिशार निर्टेज जारी किये हैं कि काम में बाधा नहीं आनी चाहिए और अपने को स्वरच्छे तकते हुए लोग जंता के पती जो भी हमारा दाइट दिने शर्मा जी क्योंकि आपने बताया कि शिरुवाती लक्षन उनको दिखेते और इस वज़े से ही उन्होंने खुद को पहले ही आइसलेट कर लिया था उनकी जार्च रिपॉर्ट पी आ गई है लेकिन एक मांग ये भी उट रही है कि क्योंकि कल से पंचाय चुनाव भी कि शुरू होने जा रहे हैं तो पंचाय चुनावों को टालने की मांग भी की जा रही है क्या इस पर कुछ विचार हो सकता है कि पंचाय चुनाव के संदर्म में जिसा में पर इस गैट लैन पहले से चारी की आ चुकी है और कडाई से उसका पालान हो उसके लिए जिला जो प्रशासन है उनको दिशा निडिसित किया जा चुका है और दुसांद पुरुवक और करोना कोविड-19 का अनुपरान करते हुए चिनाव संपन्द हो ये विद्वस्ता हमारी जिला प्रशासन जेगी जेट पे सफलता पुरुवक सुरिशित भी कर रहा है जी दिनेश जी जिस सदिकी की स्तितियां फिलाल प्रदेश में देख रहे हैं खास और पर राजधानी लखनौ जो है वो भी इसकी चपेट में आ गई है तो क्या आप लोगों के लिए आगी का प्लान कुछ आप लोगों ने तयार किया है कुछ लखनौ के लिए तो लगवक दो हजार के लिए प्रदेशील हुए हैं अब कोशिव एंटिलेक्टर्स और इंटिप्मेंट्स बाहर से भी मंगाये गए हैं हिंद मेडिकल कॉलेज इंटीग्रल मेडिकल कॉलेज जो हमारा यहां पर यहां पर पियस मिस्रा मेडिकल यूनिवस्टी और साथ में बलामपुर हास्पि यहां पर किया गया है और हम समस्ते हैं कि अपर्यास्त मात्रा में जो चिकचीं अपकरण हैं उनकी उपलब्धता के साथ शाथ जो यहां पर दवा है वो उपलब्ध रहे जो पुरी चिंता परकार ने की है और लगातार हमारा जो मिडिकल श्वास विवाग है उसको कि अभी भी नर्डेश देए हैं कि जो प्रभारी मंत्री हैं हर जिलों का अपने प्रभार छेत्व हैं उसको सुपर वाइस करे और वहां के लोगों से लगातार कॉड़निसन से इस्तापित करते हुए जो स्कृतिसरी सुईदाय है और वो लगातार प्रदेश तरकार की तरफ से हर जरूरी कदम भी उठाय जा रहे हैं और एहमदाबाद से भी बड़ी खेपिक आने वाली है इंजेक्शन की कमी भी देखी जा रही थी हमारे पास हो गई है जो वेंटिलेटर की कमी थी वह भी हमारे पास पे कुछ काफी वेंटिलेटर भी आ गए है तो हम समझता है कि लखों में जो भी आवसकता पड़ रही है वो पिताल हमारा जो स्वास जिजाग है उसको मुक्वंती जी के निर्देश पर पूरा कर रहा है जी दिनिश जी लेकिन कई जगे पर ऐसा है कि कोविड अस्पतालों को भी आप लोगों की तरफ से बढ़ाने के निर्देश दिये गए है लेकिन ओपीडी सेवाएं जो बंद हुई है तो ऐसे में कुछ दिक्कते लोगों को भी हो रही है मरीजों को भी हो रही है जो की रो प्लैन B की आगे लोगडाउन की संभावना भी बन सकते हैं क्या अभी लागडाउन पे खुल विचार नहीं किया गया है जी प्रतम लहट इसमें लागडाउन इसलिए लिए लगाया गया था कि हमारे पास अबची कसी विश्थाएं नहीं थी तो मार्च 2020 पे जब करोना का आगरामे में उसको लागडाउन पर कि हम अबरे पास में आगडाून इस तिते हैं यहां पर मौजूद हैं ऐसी स्थित में लागडाउन ऐसी स्थित में कि कोई भी उसे विशार नहीं किया गया है हम अपनी तरफ से पूरी COVID-19 गैडलाइन को हमारी तरकार में जारी किया है उसका कलाई से अनपालन हो और लोगों से कहा गया है कि सरकार की सुधाओं के सास्ताथ जो सरकार की प्रत्म हैं उनके सास्ताथ लोगों के अपने प्रत्म भी स्वयम को सुरख्षित करने की जो सफ़े बड़ी जुम्मेदारी है वो हमारी जनता की है जो COVID-19 की गैडलाइन को पालन करे अपने सुरख्षे पतने के लिए मांक तो सैनिटाइजर का उप्योग करें दोगज की दूरी का उप्योग करें यह अपील जरूर हमारे बानी मुक्मंत्री ने पॉजिव होने के बाउजिव जनता से की है जी बिकुर देखिए मुक्मंत्री की जो गंभीरता है दिनेश जी वो नजर भी आती है क्योंकि खुद वो ग्राउंड जीरो पर गए और वहां के हालाद बिनोंने देखा और इसी वज़े से नाइट कर्फियो लगाने के भी निर्देश दिये गए लेकिन सर क्या इसी तर विज़े से सब्सक्राइन के तोर पर लोगों को फोन के दोरा भी तमाम प्रकार क्यों पंए तोर परbit शेथ असे कियों के लोग भी बताने का काम कर रहे हैं। कुछ परेवेट संस्थानों ने इस बात की विवस्ता भी की है कि एक आल तो पुक्तान पे वो करोना की केट जिसमें जैसे भाफ लेने का अपना ऑक्सिजन नापने का इस वकार के उपरकॉणों को भी पहुंचाने का और कुछ जो विसरवाती दवाएं हैं उनको पहुंचा करने का भी कार्व किया है तो विसरवताओं के सब लोग लगे हैं और इसके परिणाम भी आये हैं कि आज आज आपकल और परशों के पिक्षा केसिस कम आये हैं और लगता है कि हम सब लोग जो 2000 वेट लखनों में बढ़ जाएंगे तो उसे वारी किस्टा विवस्ता और को भी जब तैयारी भी नहीं कि तब भी हम उनको सबहाल चुके हैं अबकि पहले से कर्मिस्टर और डियम को अलट कर दिया गया है जो हमारे जिलों के प्रवारी मंत्री है वो भी लगाता संपक में है पार से आने वाले प्रवदासी जो समिक हैं उनको उनके गाउं तक सब्सक्राइब को प्रियुक किया गया था उनकी अगर आव सकता पड़े कि तो फिर से उसको हम लोग काम में लाएंगे अभी इतनी जो से प्रवायन नहीं हुआ है और नहीं इतनी बड़ी संख्या में लोगों ने आना सू किया है सर एक आखरी सवाल कि आप जनता को क्या संदेश देना चाहेंगे? अगर बाहर गूमने का पहाँ चलने का प्रतन अनावश्यक रूप में न न करें जाएजा जरूरी हो तभी वो जो है अन्ना चीजहों के लिए जाएंगे और उनसे यही का गया है कि मास्स जरूर लगाएं दोगज की दूरी जरूर लखें से इनिटाइजर का उपयोग करे और बेतर होगा कि सरकार की जो सुईदाएं हैं उनके साथ साथ जो जरूरी दवाएं हैं जरास्ता में शिर्टा होने के बार उनका उप्योग जरूर करें चलि फिलाल बहुत बहुत शुक्री आपका सर जी उत्रप्रदेश उत्राखंड के साथ जोड़ने के लिए तो फिलाल और इस वक्त हमार सा सुरेश खना जी चिकित्सा मंत्री जोड़ चुके हैं सुरेश जी बहुत स्वागत है आपका जी उत्रप्रदेश उत्राखंड पर सर फिलाल मौजुदा इस्थिती को आप किस तरीके से देख रहे हैं क्योंकि मुख्यमंत्री भी आप कोरोना पॉजिटिव हो गये हैं धन्यवाद मैडम ये सही है कि इस बैस्चुक महामारी का सबसे बिक्राल रूप उत्रप्रदेश में देखने को मिल रहा है और ये हमारे लिए चिंता का दिश्या है आज महनिय मुख्यमंत्री जी की रिपोर्ट भी पाजिटिव आई है हम रुप प्रदेश की 24 जनता इश्वर से ये प्रासरा करती है कि हमारे मुख्यमंत्री जी शीक रिस्वत हो हम हर तरह से हमारी सरकार हर तरह से इस बास के लिए पूरी मनोडक से पूरी शिद्दक के साथ प्रास करेंगे पहली वाली लहेर आई थी उसको भी पड़ास किया हमारा रिकभरी जये सबसे अच्छा था और हमारा पॉजिटिविटी रेट भी कम था, प्रता फेटलिटी रेट भी एक्षाक्रस कम था, लेकिन इस बार फिर फिर हम पूरी ताकत से, पूरी शिद्दत के साथ डेटे हैं, और हर हालत में कुरोना को परास करके रहेंगे, यह हमारा संकल्प है, और हमारे मानिय मुक्त मंत्री जी भी इसी दिशा में बहुत तेजी से काम कर रहे हैं, लगातार रोज मिर्टिंगे करके, रोज मौनिटरिंग करके, तरकारी तंत्र को भी एक्टिव किया है, और निजी छेत्र को भी उन्होंने सायोग लेकर एक्टिव किया है, पचाव से लेकर और इलाज तक हर पहलू पर नजर रखी है, हर तरह से ही कोशिश किया है कि कोरोना के पहलाव को रोका जाए, और फिर भी संक्रमित मिले, तो उसका बहतर इलाज की सुविदा प्रदान की जाए, जी, बिलकुल, सुरेज जी, लेकिन जिस तरीके से क्योंकि ये भी आपने जिक्र किया कि हर सं केशव प्रसाद मौरी जी, हमाइसा जोड़ गए है, केशव जी, बहुत बहुत सुवागत है आपका, जी, उत्रप्रदेश, उत्राखंट पर, सर, कोरोना के केसे तेजी के साथ बढ़ रही है, मौजूदा इस सिती को आप कि सरीके से देखते हैं, क्योंकि मुख्य मंप्र पोर्वो मुख्य मंप्री, क्याबिनेट मंप्री तक इसकी चपेट में आ रहे हैं? वर्चुल तरीके से वहाप प्रदेश की जरूरत के इसाथ से अपना मागद लगातार दे रहे हैं और मुझे पूरा विश्वास में जल्दी से जल्दी स्वास्थ होंगे, पूर मुकंत्री चपले से आदो जी भी कोरोना पाजिटिव हुए हैं, इसके लिए मेरी बढ़ खित, इसके जल्दी स्वास्थ होंगे, हमारे से अपना मेरी स्वास्थ होंगे, हमारे स्वास्थ होंगे बढ़ लाए वाणागारें, पूर देश के बहुत सारे नागरी वह चुनोती पर विजय प्राप नहीं की जा सकती। इसे विरीज सभी प्रदेश वासियों से विशेश तोर से अपील है। कोरोना प्रोटोकाल का पालन करें सरकार के असर पर कभी आउस्तक कदम इतनी सी जरता से जो भी वेवस्था की जा सकती है वो किया जा रहा है। केशव परसाद जी लेकिन चिकित्सा सिवाओं को और बहतर बनाने के लिए क्या कुछ कदम और उठाए जाएंगे सरकार की तरफ से? सरकार की तरफ से जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं। नीजी हास्पेटलों में भी COVID के लिए बिढें मलब अलग से संख्या निधायित की जा रही है। जो मलब केसे सहसे हैं जिनके लिए कटनाईया होती हैं उनके लिए अलग से आईशियू का भी प्रबंद किया जा रहा है। पूरी तरह से सतर्क हैं। सभी आउस्टक अधा रही हैं। सर्कार के असर पर कुछ भी कमी न रह जाए। इसके हम लोग प्रियाद कर रहे हैं। आज जरूर है कि आज जो रिपोर्ट कोरोना की आई है मानि मुकंत्री जी की या पूर मुकंत्री जी की या हमारे काई काई करने चाहते हुए भी जाना ही पड़ता है तो वहाँ पर कॉन संक्रमी से कौन नहीं संक्रमी से पता नहीं चलता है चलिए बहुत बहुत शुक्री आपका जी उत्रप्रदेश उत्राखन के साथ जोड़ने के लिए